दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको मध्य प्रदेश सरकार की एक ऐसी स्कॉलरशिप स्कीम के बारे में बताने वाला हूं जिस स्कीम के अंतर्गत प्रत्येक वर्ग का छात्र, चाहे फिर वो एससी वर्ग का हो, ओबीसी वर्ग का हो या फिर एसटी वर्ग का हो या फिर समान यानी कि जनरल वर्ग का हो, हर वर्ग का छात्र इस स्कीम के लिए अप्लाई कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, इवन यहाँ पर जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट भी इस स्कॉलरशिप स्कीम का फायदा ले सकते हैं। तो कौन सी स्कीम है, कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या इसका कंप्लीट प्रोसेस, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। तो मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, इसमें आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आ सके। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये कौन सी स्कीम की मैं बात कर रहा हूं। तो दोस्तों ये स्कीम है मुख्यमंत्री जन कल्याण शिक्षा प्रोत्साहन योजना और इस योजना के अंतर्गत ऐसे स्टूडेंट्स, ऐसे विद्यार्थी जिनके माता पिता का मध्य प्रदेश शासन में श्रम विभाग के अंतर्गत असंगठित कर्मकार के रूप में पंजीयन है या फिर उनका संबल कार्ड बना हुआ है, तो ऐसे सभी विद्यार्थी इस स्कीम का फायदा ले सकते हैं, इस स्कीम का बेनिफिट ले सकते हैं, चाहे वो कोई भी कैटेगरी के हो, जैसे कि मैंने आपको बताया एसटी, एससी, ओबीसी और जनरल, हर वर्ग का छात्र स्कॉलरशिप स्कीम के लिए अप्लाई कर सकता है। तो कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाले हैं, इसका ऑनलाइन प्रोसेस क्या है, किस पोर्टल से अप्लाई कर सकते हैं, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर और सबसे पहले जानते हैं इसका अप्लाई प्रोसेस क्या है, कैसे आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस, मुख्यमंत्री जन कल्याण शिक्षा प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत आवेदन करने के लिए आपको MP scholarship पोर्टल 2.0 में आ जाना है। इसकी वेबसाइट है scholarship portal dot M P dot N I C dot in. Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उस पर क्लिक करके सीधा इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आने के बाद आपको सीधा जाना है स्क्रॉल कर नीचे, जहां पर देखिए आपको पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के अंतर्गत यहाँ पर फर्स्ट स्कीम मिल जाएगी आपको मुख्यमंत्री जन कल्याण शिक्षा प्रोत्साहन योजना। यहीं से आपको इसके लिए अपना रजिस्ट्रेशन करना है और यहीं से आपको इसके लिए आवेदन करना है। उसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर फोर्थ में एक और ऑप्शन आ रहा है आपके पास, मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी योजना। तो ये भी काफी अच्छी स्कीम है, अच्छी खासी स्कॉलरशिप इसमें भी आती है। तो अगर आप मुझे कमेंट करके बोलेंगे तो इसके लिए मैं अलग से वीडियो लेकर आऊंगा जिसमें मैं आपको इसका कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल हम बात करेंगे मुख्यमंत्री जन कल्याण शिक्षा प्रोत्साहन योजना, तो इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा एक नई वेबसाइट पर। अब यहाँ पर देखिए आपको एक नोटिफिकेशन दिया गया है कि सेशन 2022 और 23 के लिए आपके जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं, तो इसको यहाँ से हम कट कर देंगे। अब यहाँ पर एक नया एप्लीकेशन करने के लिए आपको नीचे जाना है। यहाँ पर देखिए आपको पंजीयन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पर आप पंजीयन करें का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब इसका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है दोस्तों काफी आसान है, इजीली आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बस आपको अपनी टेंथ की मार्कशीट, अपना आधार कार्ड और अपनी समग्र आईडी आपको अपने पास रखना है, तो काफी आसानी से आप इसको फिलअप कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एप्लीकेंट नेम डालना है, आपका अपना नाम यहाँ पर डालना है टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग, जैसे कि आपकी दसवीं की मार्कशीट में लिखा हुआ है। ध्यान रहे यहाँ पर आपको सभी जानकारी दो बार डालना है और ये काफी अच्छा है क्योंकि इसमें आपकी गलती भी नहीं हो सकती, कोई भी मिस्टेक यहाँ आपसे नहीं होगी। अगर एक बार आप गलत डालेंगे तो दूसरी बार यहाँ पर आपका मिसमैच हो जाएगा, तो आप उसको करेक्ट कर सकते हैं। तो ये काफी फायदे वाली चीज है। यहाँ पर अपना आप नाम डालेंगे, उसके बाद यहाँ पर कंफर्म नेम करेंगे। देन अगर आपका मिडिल नेम है तो यहाँ पर आप मिडिल नेम डालेंगे, कंफर्म करेंगे। उसके बाद लास्ट नेम है तो यहाँ पर लास्ट नेम, अगेन यहाँ पर आपको लास्ट नेम डालना है। देन यहाँ पर सेलेक्ट जेंडर में आपको मेल या फिर फीमेल है वो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप मेल है तो यहाँ पर आप मेल लिखेंगे, अदरवाइज फीमेल लिखेंगे। देन यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, अगेन यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे जहाँ पर आपको details of father and mother आपसे पूछी जा रही है। तो यहाँ पर आपको अपने फादर का नेम विदाउट स्पेस डालना है। फुल नेम यहाँ पर आपको स्पेस लगाने की जरूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर कंफर्म फादर नेम, देन यहाँ पर मदर नेम बिना स्पेस के, उसके बाद कंफर्म मदर नेम। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको कैटेगरी, रीजन, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपसे पूछ रही थी किस कैटेगरी से आप आते हैं, जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी, तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी अगेन यहाँ पर कैटेगरी टाइप करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपका धर्म क्या है, हिंदू, क्रिश्चियन, मुस्लिम, तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको धर्म कंफर्म करना है। उसके बाद यहाँ पर एक mobile number, again mobile number, email ID और अगेन ईमेल आईडी यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद आज आप आ जाएंगे नीचे। अब यहाँ पर देखिए आपको किस योजना के अंतर्गत आप आवेदन करने वाले हैं। दो ऑप्शन है आपके पास, संबल योजना, अगर आपका संबल कार्ड बना है तो आप फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके अलावा भवन सह निर्माण कर्मकार मंडल, इन दोनों ऑप्शन से आप जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो भी आप सेलेक्ट करेंगे उसके नीचे आपको इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा। सबसे पहले आपको विद्यार्थी की समग्र आईडी यानी कि अपनी समग्र आईडी यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद आवेदक के पिता की नौ अंकों की समग्र आईडी, उसके बाद माता की समग्र आईडी, उसके बाद ये जो कैप्चा कोड दिखाया गया कैप्चा कोड डालकर गेट समग्र डिटेल्स का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। अब देखिए एक चीज मैं आपको और बता दूं, जब यहाँ पर अपना आप समग्र आईडी नंबर डालेंगे तो यहाँ पर आपकी डिटेल्स आ जाएंगी और नीचे क्योंकि हम संबल कार्ड से बना रहे हैं तो यहाँ पर अपने माता या फिर पिता की आप समग्र आईडी डालेंगे और उसको वेरीफाई करेंगे। तो जिनका भी संबल कार्ड बना होगा उनकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर राइट हैंड साइड आ जाएगी। आप देख सकते हैं श्रमिक की जानकारी, और यहाँ पर दिया हुआ है कि पिता का असंगठित श्रमिक का पंजीयन है, मतलब इनके पिता का जो संबल कार्ड है बना हुआ है। आपके केस में अगर बना हुआ है तो यहाँ पर बना हुआ दिखाएगा, और अगर नहीं बना है तो उस कंडीशन में आप आगे यहाँ पर फॉर्म नहीं भर पाएंगे। और अगर आपके पास संबल कार्ड नहीं है, भवन सह निर्माण कर्मकार कार्ड है, तो यहाँ से आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको आवेदक के माता या फिर पिता दोनों में से किसी एक का यहाँ पर समग्र आईडी नंबर डालना है। आप वेरीफाई करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कार्ड नंबर आ जाएगा, कार्ड होल्डर का नाम आ जाएगा और कार्ड होल्डर का जो मेंबर आईडी वो यहाँ पर आ जाएगा। तो अगर आपके पास संबल कार्ड नहीं है तो आप इस ऑप्शन से भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आपको नीचे जाना है, यहाँ पर आपको अपना प्रेजेंट एड्रेस डालना है, यहाँ पर आपको अपना स्टेट, कंप्लीट एड्रेस, डिस्ट्रिक्ट और पिन कोड डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड अगेन यहाँ पर अपना एड्रेस वेरीफाई करना होगा। और अगर आप मध्य प्रदेश से बाहर स्थित किसी संस्था में अध्ययनरत है तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो अगर आप बाहर रह के स्टडी कर रहे हैं तो इस ऑप्शन पर आप टिक कर देंगे।
उसके बाद सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आप नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर आप कैप्चा कोड डालकर check for check form validation का जो ऑप्शन दिख रहा है ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। जिसके बाद आपको आपके एप्लीकेशन का एक प्रीव्यू दिखाया जाएगा। अगर आपकी सारी जानकारी सही है तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा yes I confirm that above details are correct. अगर कुछ भी आप करेक्शन करना चाहते हैं तो सेकंड ऑप्शन आपको मिल जाएगा no I want to edit the details. तो यहाँ पर फिलहाल सारी जानकारी हमारी सही है तो हम फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको सेव रजिस्ट्रेशन डिटेल्स का एक ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। अब लॉगिन करने के लिए आप वापस से होम पेज में आ जाएंगे, जहां से आपने पंजीयन किया था उसी के नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा लॉगिन करें, तो इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना यूजर आईडी और अपना पासवर्ड डालकर कैप्चा कोड डालकर आप लॉगिन की बटन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। अब यहाँ पर देखिए लेफ्ट हैंड साइड आपको कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं। इसमें सबसे पहला ऑप्शन आपके पास है my profile, तो यहाँ पर जाकर अपनी प्रोफाइल चेक कर सकते हैं। उसके बाद सेकंड ऑप्शन है अपलोड एप्लीकेंट फोटो, तो यहाँ पर क्लिक करके अपना पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पहले से अपलोड करके रखा हुआ है, लेकिन आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा सेलेक्ट your photo. तो यहाँ से फोटो सेलेक्ट करके अपलोड फोटो पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। बस उसका जो साइज है यहाँ पर सौ केबी के अंदर आपको रखना है। उसके बाद थर्ड ऑप्शन आपके पास है अपलोड टेंथ मार्कशीट, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको अपनी टेंथ की मार्कशीट, अपनी टेंथ की डिटेल्स अपलोड करना है। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने बोर्ड का नाम, उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग किस ईयर में आपने पास किया है, उसके बाद स्कूल का नाम और एड्रेस, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर डाल देना है। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक जैसे आप रोल नंबर डालेंगे तो आपकी जो डिटेल्स हैं यहाँ पर प्रिंट होकर आ जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी टेंथ की मार्कशीट को स्कैन कर लेना है सौ के बी के अंदर और उसको यहाँ से चूज फाइल में क्लिक करके उसको अपलोड कर देना है। यहाँ पर register my tenth class details के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो मार्कशीट इस तरह से यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है अपलोड ट्वेल्थ मार्कशीट, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर आपको ट्वेल्थ की इन्फॉर्मेशन अपलोड करना होगा, जैसे कि board, year of passing, school का नाम, अध्ययन का प्रकार, रेगुलर, अपना रोल नंबर और यहाँ पर आपको अपनी मार्कशीट अपलोड कर देना है। उसके बाद save my twelfth class details के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी ट्वेल्थ की डिटेल्स भी यहाँ पर सेव हो जाएंगी। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है JEE CLAT AIIMS NEET certificate, तो अगर आपने ये एग्जाम एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई किया हुआ है तो इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ से आप फिल कर सकते हैं, अदरवाइज इसको आप यहाँ से स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है अपडेट संबल डिटेल्स ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने संबल कार्ड की इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने हो सकता है इस तरह का ऑप्शन ना आए, क्योंकि यहाँ पर इस एप्लीकेशन को हमने पोस्ट मैट्रिक से Mukhya Mantri Jankalyan Shiksha Protsahan Yojana के लिए बदला हुआ है, इसलिए इस तरह का ऑप्शन आ रहा है। लेकिन आपको यहाँ पर अपने संबल कार्ड की इन्फॉर्मेशन अपडेट करना होगा, उसके बाद ही आप आगे का प्रोसेस कर पाएंगे। और जैसे यहाँ पर अपने संबल कार्ड की इन्फॉर्मेशन हम अपडेट कर देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक मैसेज आएगा, success your Sambal card details has been saved successfully. मतलब यहाँ पर हमारा जो संबल कार्ड की डिटेल्स वो अपडेट हो चुकी हैं।
नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास अपलोड डॉक्यूमेंट्स, इस ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको तीन डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, जिसमें सबसे पहला है आपका फीस स्लिप, उसके बाद लास्ट ईयर मार्कशीट, जो भी आपका लास्ट क्वालिफिकेशन है उसकी मार्कशीट आपको डालना है, और थर्ड है आपके पास admission slip of current year, current year की आपकी जो एडमिशन स्लिप है वो यहाँ पर आपको अपलोड करना है। तीनों ही डॉक्यूमेंट आपको 100 केबी के अंदर स्कैन करके रख लेना है और बारी बारी से यहाँ पर चूज फाइल में क्लिक करके उनको यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपलोड फाइल में क्लिक करेंगे तो आपकी जो तीनों फाइल यहाँ पर सेलेक्ट अपलोड हो जाएंगी। जैसे ही आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे इस तरह से देखिए यहाँ पर सक्सेस का मैसेज आपके पास आ जाएगा, इसको आप यहाँ से ओके कर देंगे। अब नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है डॉक्यूमेंट अपलोड, अपलोड डॉक्यूमेंट्स के बाद अपलोड कास्ट सर्टिफिकेट, जो कि ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसको अपलोड कर सकते हैं, अदरवाइज इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको अपने जाति प्रमाण पत्र की सारी इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा। ऑप्शनल इसलिए अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो यहाँ पर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट तो होगा नहीं, इस रीजन से आप इसको स्किप कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट है तो आपकी इसको, आपको इसकी इन्फॉर्मेशन फिल करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको अपने जिले का नाम डालना है, उसके बाद जारी किया गया, किसके द्वारा यहाँ पर जारी किया गया है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर हमने कटनी सेलेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा आपकी तहसील, एसडीएम ऑफिस यहाँ पर आपका कौन सा है, तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपना पुस्तक क्रमांक, प्रकरण क्रमांक, उसके बाद यहाँ पर ईयर आपको डाल देना है। सब कुछ आपको कास्ट सर्टिफिकेट में देखने को मिल जाएगा। सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है डिजिटल वाला। उसके बाद यहाँ पर जारी दिनांक और नीचे यहाँ पर आपको तहसील का नाम अपना डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर कंप्लीट एड्रेस और नीचे यहाँ पर आपकी जाति, मूल जाति क्या है वो आप डाल देंगे। उसके बाद अनुक्रमांक भी आपको जाति प्रमाण पत्र में देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर नीचे आप आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट स्कैन करके अपलोड करना होगा और रिमार्क्स में यहाँ पर आप कुछ भी डाल सकते हैं, आप कास्ट सर्टिफिकेट लिख के। उसके बाद अपलोड सर्टिफिकेट का जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो अपलोड हो जाएगा। कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करने के बाद अगला जो हमारे पास ऑप्शन है सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका एकेडमिक ईयर दिखा रहा है 22-23, स्कीम दिखा रहा है एम एम जे के वाई। अब यहाँ पर आपको अपना इंस्टीट्यूट कोड डालना है और नीचे आप, आपको अपना ब्रांच कोड डालना है। अब इंस्टीट्यूट कोड और ब्रांच कोड आप कैसे निकाल सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। इंस्टीट्यूट कोड और कोर्स कोड निकालना काफी आसान है। यहाँ पर आप पोस्ट मैट्रिक के होम पेज पर आ जाएंगे और यहाँ पर आप आ जाएंगे स्क्रॉल कर सबसे नीचे, जहां पर आपको इंस्टीट्यूट कॉर्नर में एक ऑप्शन मिल जाएगा फाइंड योर इंस्टीट्यूट कोड, तो इस ऑप्शन पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पर आपका स्टेट देखिए ऑलरेडी डला हुआ है। अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम आप डाल देंगे। नीचे आपको ये जो कैप्चा कोड दिखाया गया है ये कैप्चा कोड आपको डाल देना है। कैप्चा कोड डालने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर शो इंस्टीट्यूट का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी इंस्टीट्यूट हैं सभी की यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी। तो यहाँ से अपने इंस्टीट्यूट को आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इंस्टीट्यूट फाइंड करने के लिए यहाँ पर सपोज हम डिविजनल आईटीआई सर्च कर रहे हैं तो आप कंट्रोल एफ प्रेस करेंगे, या फिर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो मोबाइल में भी आप फाइंड वाले ऑप्शन में जाकर यहाँ पर अपने कॉलेज का नाम आप डाल देंगे, कुछ दो तीन कीवर्ड्स यहाँ पर आप डालेंगे। जिसके बाद देखिए जैसे मैंने डिविजनल आईटीआई सर्च किया है तो यहाँ पर ये आ चुका है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहला जो कोड आपको दिखाया जा रहा है ये है आपका इंस्टीट्यूट कोड, तो इसको यहाँ से आपको नोट कर लेना है या फिर आपको याद कर लेना है। उसके बाद आपको कोर्स कोड देखना है तो उसी इंस्टीट्यूट के सामने आपको ऑप्शन मिल जाएगा कोर्सेज का, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो अब इस इंस्टीट्यूट में जितने भी कोर्स करवाए जाते हैं, जो भी ब्रांच हैं, जो भी ट्रेड हैं, सबके यहाँ पर आपको कोर्स कोड देखने को मिल जाएंगे। तो कोड निकालने के बाद यहाँ पर आप वापस से इसके एप्लीकेशन फॉर्म पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर हम पहले डालेंगे अपना इंस्टीट्यूट कोड, तो आपको यहाँ पर दो बार डालना है। पहले एक बार यहाँ पर आप डालेंगे, उसके बाद राइट हैंड साइड आपको अगेन यहाँ पर डालना है। उसके बाद आप बाहर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो इंस्टीट्यूट है उसकी इन्फॉर्मेशन नीचे आ जाएगी। उसी तरह से यहाँ पर नीचे आपको अपना जो ब्रांच कोड है वो आपको डाल देना, आपका जो भी कोर्स है या फिर आपकी जो भी ट्रेड है वो यहाँ पर आप उसका कोड डाल के बाहर क्लिक करेंगे तो इस तरह से उसकी इन्फॉर्मेशन नीचे यहाँ पर प्रिंट होकर आ जाएगी। अब यहाँ पर कोर्स कोड डालने के बाद नीचे आप आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको कोर्स ईयर दिखाया जा रहा है, फर्स्ट ईयर ऑटोमेटिक इसने ले लिया है। तो यहाँ पर आपको एडमिशन डेट डाल देना है। उसके बाद अगर आपके पास एनरोलमेंट डेट है, आपका एनरोलमेंट हुआ है तो यहाँ पर एनरोलमेंट डेट डाल देंगे। एनरोलमेंट नंबर है तो वो यहाँ पर आप डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको डालना है एनुअल फीस, आपकी सालाना फीस कितनी लगती है, एक साल का आपको डालना है। एक साल में आपकी जितनी फीस है वो अमाउंट यहाँ पर आप डाल देंगे। उसके बाद अगर आप किसी तरह की डिसेबिलिटी है तो यहाँ पर आप येस करेंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा किस तरह की आपको डिसेबिलिटी है। अगर 40% से ज्यादा है तभी ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर आप नो के ऑप्शन पर क्लिक करके नीचे आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको एडमिशन टाइप आपसे पूछ रहा है, सेंट्रलाइज काउंसलिंग है, सीएलसी है, डायरेक्ट एडमिशन है, फिर पेमेंट सीट है, तो वो ऑप्शन यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अगर आपके पास काउंसलिंग रोल नंबर है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज इसको आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद काउंसलिंग डेट भी यहाँ पर आपके पास है तो आप डाल देंगे, अदरवाइज इसको भी स्किप कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पर आपको मार्क्स पर ट्वेल्थ का परसेंटेज आपको डालना है, कितने परसेंटेज आपने स्कोर किया हुआ ट्वेल्थ में, तो उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको डाल देंगे। सपोज आपने सेवेंटी परसेंट है तो सेवेंटी पॉइंट जीरो जीरो आपको यहाँ पर लिखना होगा। उसके बाद अगला ये आपसे पूछ रहा है क्या आप हॉस्टलर हैं, आप हॉस्टल में रहते हैं, तो अगर रहते हैं तो येस करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर आप नो करेंगे। Then आपके फादर या फिर हस्बैंड का ऑक्यूपेशन पूछा जा रहा है, तो आपके फादर क्या करते हैं तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। सपोज यहाँ पर प्राइवेट सर्विस करते हैं तो वो हमने सेलेक्ट कर लिया है। Then यहाँ पर आपको लिखना होगा प्राइवेट जॉब करते हैं तो यहाँ पर आप लिख देंगे प्राइवेट जॉब या फिर प्राइवेट सर्विस। तो इस तरह से यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देना है। नेक्स्ट यहाँ पर father husband total annual income, सालाना आय कितनी है, सपोज यहाँ पर चालीस हजार है तो यहाँ पर हमने चालीस हजार डाल दिया है। उसके बाद अगेन इसको आपको कंफर्म होगा तो अगेन यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड हम लिख देंगे। Then यहाँ पर मदर का ऑक्यूपेशन पूछ रहा है तो मदर अगर कुछ भी नहीं करती हैं या फिर हाउस वाइफ है तो यहाँ पर आप हाउस वाइफ लिख देंगे। उसके बाद अगेन यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर लिखना होगा हाउस वाइफ।
अब यहाँ पर आपको मदर का इनकम डालना है, आपकी मदर की एनुअल इनकम कितनी है, तो हाउस वाइफ है तो यहाँ पर आप जीरो डाल देंगे। कुछ काम अगर करते हैं तो वो यहाँ पर आप मेंशन कर देंगे। उसके बाद details of other source income, अगर और भी कोई आपका सोर्स ऑफ इनकम है तो उसकी इनकम यहाँ पर आपको डालना है, कितनी इनकम है। कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर आप जीरो लिख देंगे। उसके बाद लास्ट में आपसे पूछ रहा है सम ऑफ टोटल इनकम, तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक चालीस हजार रुपये आ चुका है, तो आपको इसको यहाँ पर कंफर्म कर देना है, फोर्टी थाउजेंड यहाँ पर आप लिख देंगे। उसके बाद सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आप नीचे आ जाएंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रहा है रजिस्टर अपडेट एप्लीकेशन, तो इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। सबमिट करते ही देखिए यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। आपके सामने इस तरह का मैसेज आएगा, इसको आप यहाँ से ओके कर देंगे। एप्लीकेशन सबमिट हो जाने के बाद यहाँ पर देखिए आपको सबसे लास्ट ऑप्शन मिल रहा है माय डैशबोर्ड, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं डैशबोर्ड में आपने जो एप्लीकेशन सबमिट किया हुआ है उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो कर रहा है। तो अगर उसको आप अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको अपडेट का ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ से आप अपडेट कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर अगर आपकी सारी जानकारी सही है तो सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को लॉक करना होगा। उसके लिए यहाँ पर आप लॉक के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अब आपको एप्लीकेशन में कुछ भी नहीं करना है, आप सीधा स्क्रॉल करके सबसे लास्ट में आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए आपको लॉक एप्लीकेशन का एक ऑप्शन दिख रहा है, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगेन यहाँ पर लॉक माई एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। सो फाइनली इस तरह से आपका जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर लॉक हो जाएगा। अपने एप्लीकेशन का अब आप यहाँ से प्रिंट निकाल सकते हैं। प्रिंट कैसे निकालना है मैं आपको बता देता हूँ। पहले इसको आप यहाँ से ओके करेंगे। उसके बाद अगेन यहाँ पर आपको माई डैशबोर्ड में चले जाना है और जहां पर आपने एप्लीकेशन को लॉक किया था अब देखिए वो यहाँ पर साइन उसका अलग हो गया है। यहाँ पर आपके सामने एक्शन में केवल प्रिंट बटन आ रहा है तो इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड दिखाया जाएगा, तो ये कैप्चा कोड यहाँ पर आपको डालकर प्रिंट माई एप्लीकेशन का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। जिसके बाद आपका जो एप्लीकेशन प्रिंट होगा उसका जो पीडीएफ है वो आपके पास डाउनलोड हो जाएगा, जिसको आप यहाँ से प्रिंट निकाल सकते हैं। कुछ इस तरह से हमारा जो एप्लीकेशन है वो देखिए डाउनलोड हो चुका है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपका जो एप्लीकेशन है वो ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ है मुख्यमंत्री जन कल्याण शिक्षा प्रोत्साहन योजना का आवेदन। इस तरह से आपके दो पेज का जो फॉर्म है इसको आपको प्रिंट कर लेना है और प्रिंट करने के बाद इसको आपको अपने इंस्टीट्यूट में सबमिट करना है अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ, जिसके बाद आपका जो एप्लीकेशन फीस होगी, आपकी जो स्कॉलरशिप होगी, उसका जो अमाउंट है सीधा आपके बैंक अकाउंट में आपको रिसीव हो जाएगा। तो देखा दोस्तों आपने किस तरह मुख्यमंत्री जन कल्याण शिक्षा प्रोत्साहन योजना का लाभ आप सभी वर्ग के छात्र ले सकते हैं। इसका कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है। I hope आपको ये पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। लेकिन अभी भी अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपके हर कमेंट का जवाब देने के लिए तैयार रहूंगा। फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और अच्छे अच्छे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए दोस्तों मैं ankur चलता हूँ। आप लोगों से फिर मुलाकात होगी ऐसे किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching this video.